कोरोना वायरस की दूसरी लहर के प्रकोप से पूर्णिया के शहरी इलाके के लोग भी त्रस्त हैं। कोरोना संक्रमण से एक ही परिवार के कई सदस्य जूझ रहे हैं। ऐसे में उन्हें खाने पीने का इंतजाम करने में भी मुसीबत आ रही है। वहीं लॉकडाउन की वजह से काम धंधे बंद हो जाने से भी मेहनतकश लोगों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। ऐसे में श्रीराम सेवा संघ के सदस्यों ने लोगों की मदद के लिए पूरी ताकत झोंक रखी है। श्रीराम सेवा संघ के सदस्य खुद से ही गर्मा गर्म खाना तैयार करते हैं और इसके बाद खाने का पैकेट घर घर जाकर बांटा जाता है। वहीं श्रीराम सेवा संघ ने कोविड केयर सेंटर के सामने बैनर पोस्टर लगाकर मोबाइल नंबर भी दिया है। इस नंबर पर कॉल करते ही गर्मा गर्म खाना जरूरतमंद लोगों तक पहुंचा दिया जाता है। वहीं संघ की सेवा से एक बुजुर्ग शख्स बेहद खुश हैं।
कोरोना काल में श्रीराम सेवा संघ की संस्था की ओर से खाना मिलता है। बहुत हम लोग आनंद इसके लिए धन्यवाद है।
कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लगा।
वहीं श्री राम सेवा संघ के सचिव राणा प्रताप सिंह ने बताया कि कई ऐसे परिवार हैं जिनके यहाँ सबके सब लोग कोरोना से संक्रमित हो गए हैं और उनके घर में कोई खाना बनाने वाला नहीं है। सिंह ने कहा कि जरूरतमंद लोगों के लिए मुफ्त खाना आगे भी मुहैया कराया जाएगा।
श्री राम सेवा संघ के द्वारा कोरोना संक्रमित परिवारों के लिए यह एक व्यवस्था की गई है, क्योंकि बहुत सारे घरों में एक साथ सभी परिवार के साथ संक्रमित हो जा रहे हैं तो उन्हें भोजन की बहुत ज़्यादा समस्या हो जा रही है। तो श्रीराम सेवा संघ ने उनकी व्यवस्था को समझते हुए उनके लिए व्यवस्था रखा है। और साथ ही साथ जो जरूरतमंद समाज के लोग हैं, जो ठेला वाले हैं, राहगीर हैं, मनोरोगी हैं, जिनको वर्तमान लॉकडाउन के अवधि में कहीं कोई विकल्प नहीं मिल पा रहा है, उनके लिए भी श्रीराम सेवा संघ ने इसी रसोई से भोजन तैयारी करके उन तक पहुँचाने का सारा व्यवस्था रखा गया उनके द्वारा। राणा प्रताप सिंह, श्रीराम सेवा संघ।
वहीं संघ के सदस्य आतिश सनातनी ने बताया कि अभी 200 परिवार तक पका हुआ खाना रोज भेजा जा रहा है। उन्होंने कहा कि दिन के खाने में दाल भात सब्जी और रात में रोटी सब्जी बनाकर घर तक पहुंचाया जा रहा है।
यहाँ पे जो है श्रीराम सेवा संघ परिवार के द्वारा जो है दिन रात यहाँ पे जो है सो भोजन तैयार किया जा रहा है, सुबह दोपहर का और जो है सो आपको जो है रात्रि का का भोजन। इसके लिए बाकायदे जो है श्रीराम सेवा संघ परिवार ने जो है जो भी जो है आपको मतलब कि कोविड का यहाँ पे जो सेंटर बनाया गया है पूर्णिया में हॉस्पिटलों को, उन सभी जो है सो सो जगहों पे जो है बैनर पोस्टर लगाई गई है, है संघ परिवार के द्वारा, जिसमें कि बजाते जो है संघ के जो है सो पांच भाइयों का नंबर दिया हुआ है। उसी नंबर पे जो है सो हम लोग को जो है लगातार मतलब कि आपको संपर्क लोग जो है करते रहते हैं और जो है उन सभी जो है सो परिवारों को जो है लगातार जो है आपको गर्म भोजन जो है मतलब पहुंचाई जा रही है।
श्री राम सेवा संघ से जुड़े सदस्य संकट के दौर में जरूरतमंद लोगों की दिल खोलकर सेवा कर रहे हैं। इनकी लगन और सेवा भाव से सीख लेते हुए दूसरे संगठनों के लोगों को भी मदद के लिए आगे आना चाहिए। पंजाब केसरी टीवी के लिए पूर्णिया से अमित कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।